Wayanad seat पर Left ने उतारा उम्मीदवार Rahul Gandhi पर क्या पड़ेगा असर? नमस्कार, आप देख रहे हैं the khabardar news. तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख और बड़ी खबर पर। 2019 के लोकसभा चुनाव में Rahul Gandhi उत्तर प्रदेश के अमेठी लोकसभा क्षेत्र से चुनाव हार गए थे। जीत बीजेपी से स्मृति ईरानी को मिली थी। नेहरू परिवार की परंपरागत Seat रही थी, लेकिन कांग्रेस इसे बचा नहीं सकी थी। शायद कांग्रेस को अमेठी में हार का अंदाजा था, इसीलिए केरल की Wayanad seat से भी Rahul Gandhi को उतारा था और वहां जीत मिली थी। लेकिन इस बार राहुल को Wayanad में जीत आसान नहीं दिख रही है। Wayanad seat पर Left ने अपने उम्मीदवार के नाम का ऐलान कर दिया है। सीपीआईएम नेता वृंदा करात ने मंगलवार को मीडिया से कहा कि Wayanad seat पर अभी सीपीआई ने अपने उम्मीदवार को घोषित कर दिया है। कॉमरेड एनी राजा, जिन्होंने महिला आंदोलन में बहुत जबरदस्त भूमिका अदा की थी, अभी वो पूरे एलडीएफ Left डेमोक्रेटिक फ्रंट की तरफ से उम्मीदवार होंगे। वृंदा ने कहा, Rahul Gandhi और कांग्रेस को सोचना चाहिए। वो कहते हैं कि उनकी लड़ाई बीजेपी के खिलाफ है। केरल में आप बीजेपी के खिलाफ नहीं, आप Left के खिलाफ आकर लड़ेंगे तो आप खुद क्या मैसेज भेजेंगे? इसीलिए उनको अपनी Seat के बारे में दोबारा सोचने की जरूरत है। सीपीआईएम और कांग्रेस इंडिया गठबंधन का हिस्सा है। ऐसे में Rahul Gandhi की Seat पर ये दोनों सहयोगी आमने सामने आने की स्थिति में पहुंच गए हैं। Rahul Gandhi और Wayanad, केरल की Wayanad seat से Rahul Gandhi 4 लाख से ज्यादा वोट पाकर जीतने में सफल रहे थे। तब कांग्रेस ने कहा था कि Rahul Gandhi के इस Seat पर लड़ने से पार्टी केरल की 20 में से 15 सीटें जीतने में सफल रही है। Rahul Gandhi इस बार भी Wayanad seat से चुनाव लड़ेंगे या नहीं, इस बारे में कांग्रेस की ओर से कोई बयान नहीं आया है। हालांकि सीपीआई नेता बिनॉय ने कहा कि Rahul Gandhi का Wayanad seat से लड़ना गलत राजनीतिक कदम होगा। केरल में लोकसभा की 20 सीटें हैं। सीपीआई इन 20 सीटों में से 4 पर लड़ रही है। सीपीआई के स्टेट सेक्रेटरी बिनॉय विश्वम ने सोमवार को इस बारे में ऐलान किया था। केरल की तिरुवनंतपुरम seat से साल 2009 में शशि थरूर सांसद हैं। इस Seat पर सीपीआई ने वरिष्ठ नेता पनियन रविंद्रन को उतारा है। थ्रिसुर में बीजेपी की तरफ से सुरेश गोपी के लड़ने की उम्मीद जताई जा रही है। सीपीआई ने इस Seat पर बीएस सुनील कुमार को टिकट देने का मन बनाया है। सीपीआई के फैसले पर शशि थरूर ने क्या कहा? वृंदा करात ने जब मंगलवार को Wayanad से अपने उम्मीदवार के नाम का ऐलान किया और Rahul Gandhi से सोचने के लिए कहा तो इस पर शशि थरूर की प्रतिक्रिया आई। शशि थरूर ने कहा कि Left केरल की उन सीटों पर कांग्रेस के सामने क्यों आ रही है जहां बीजेपी मजबूत थी। द हिंदू की रिपोर्ट के मुताबिक शशि थरूर ने कहा कि उदाहरण के लिए मेरी Seat की ही बात कीजिए, बीते दो चुनावों में इस Seat पर बीजेपी दूसरे नंबर पर रही है। एंटी बीजेपी वोट का बड़ा हिस्सा तीसरे नंबर पर रहे कम्युनिस्ट उम्मीदवार को मिला था।
अगर तिरुवनंतपुरम में Left के लिए मेरा विरोध करना ठीक है तो Rahul Gandhi Wayanad में Left के खिलाफ क्यों नहीं लड़ सकते? Seat शेयरिंग के बारे में थरूर ने कहा, केरल में Left सहयोग करने की मंशा नहीं दिखा रही है। बराबर के राज्य तमिलनाडु में सीपीआईएम, सीपीआई मुस्लिम लीग, कांग्रेस और डीएमके साथ में मिलकर लड़ रहे हैं। एक राज्य से दूसरे राज्य में हालात अलग दिख रहे हैं। दी khabardar news ने अगली रिपोर्ट में एनी राजा से बात की। एनी राजा ने कहा, ये कांग्रेस को तय करना है कि वो किस Seat पर किसे उतारना चाहती है। एक स्वतंत्र पार्टी के तौर पर हमने फैसला किया है। ये पहली बार नहीं है जब Rahul Gandhi किसी सीपीआई उम्मीदवार का सामना करेंगे। 2019 में भी ऐसा हुआ था। हालांकि इसका असर इंडिया के बीजेपी के खिलाफ शुरू किए गए अभियान पर होगा। इसकी जवाबदेही कांग्रेस की बनती है, न कि हमारी। इससे पहले कर्नाटक और तेलंगाना में कांग्रेस नेता सार्वजनिक तौर पर कई बार Rahul Gandhi को अपने राज्यों से चुनाव लड़ने के लिए कह चुके हैं। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.
Shifting की टेंशन अब no tension. Shift go packers and movers है ना, जो आपके घर के पूरे सामान के साथ आपकी बाइक व कार को सुरक्षित एवं जिम्मेदारी के साथ आपके घर तक पहुंचाता है। तो अब देर किस बात की, आज ही संपर्क करें double eight two one triple zero seven one seven.